मुख्यमंत्री nitish kumar से दो बार हुए मुलाकात के बाद Anant Singh उर्फ छोटे सरकार ने बढ़ाई राजनीतिक सक्रियता। नमस्कार, news4nation देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ साक्षी झा। एक तरफ bihar के नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav अपने आभार यात्रा पर हैं, तो वहीं दूसरी तरफ bihar के मुख्यमंत्री nitish kumar लगातार चुनावी प्रचार प्रसार में हैं और Anant Singh से मुलाकात कर रहे हैं। आपको बता दें कि जब Anant Singh उर्फ छोटे सरकार जेल से रिहा हुए थे तब पहली बार खुद patna आकर मुख्यमंत्री से मुलाकात की थी और दूसरी बार मुख्यमंत्री खुद मोकामा Anant Singh से मिलने पहुंचे थे। कुछ ही दिनों पहले जेल से रिहा हुए पूर्व विधायक Anant Singh की दो बार bihar के मुख्यमंत्री nitish kumar से मुलाकात हो चुकी है। पहली बार तो Anant Singh खुद nitish kumar से मिलने patna आए थे और दूसरी बार nitish kumar बेलछी से लौटते समय Anant Singh से मिले। Anant Singh अवैध हथियार रखने के आरोप में जेल में थे, तब आरोप लगा था कि nitish kumar ने ही उन्हें बेवजह उस मामले में फंसाया है। अब Anant Singh को गिरफ्तार करने वाली एसपी लिपि सिंह के पिता nitish kumar के ही साथ थे। कोर्ट में पुलिस का आरोप फर्जी साबित हुआ और Anant Singh रिहा हो चुके हैं। हालांकि किसी को भी इस बात पर आश्चर्य होगा कि अगर nitish kumar ने Anant Singh को फंसाया था तो रिहा होते ही दोनों के बीच इतनी नजदीकी कैसे बढ़ गई। अचानक दोनों के बीच बढ़ती नजदीकी की पटकथा इसी साल फरवरी में लिखी गई, जब विश्वास मत के दौरान Anant Singh की पत्नी आरजेडी विधायक नीलम देवी ने पार्टी लाइन तोड़कर नीतीश की मदद की। विधानसभा के रिकॉर्ड में नीलम देवी अब भी आरजेडी की विधायक हैं। तब से ही कयास लग रहे थे कि nitish kumar और Anant Singh के बीच की अदावत अब बीते दिनों की बात हो गई है। हालांकि Anant Singh की रिहाई अदालती आदेश से हुई है, लेकिन लोगों का मानना है कि परोक्ष तौर पर nitish kumar की उन्हें मदद मिली। लोकसभा चुनाव के दौरान Anant Singh जेल से पैरोल पर कुछ दिनों के लिए बाहर आए थे। उस दौरान उन्होंने जेडीयू प्रत्याशी राजीव रंजन और ललन सिंह की मदद की थी। वो भले कहीं चुनाव प्रचार में नहीं गए, लेकिन मिलने आ रहे लोगों को उन्होंने ललन सिंह को जिताने का इशारा कर दिया था। तब मुंगेर में हिस्ट्री शीटर अशोक महतो की पत्नी को आरजेडी ने उम्मीदवार बनाया था। अशोक ने चुनाव को अगड़ बनाम पिछड़ा भी बनाने की कोशिश की, लेकिन बताते हैं कि Anant Singh की वजह से पिछड़े तबके के वोट भी ललन सिंह को ही मिले। Anant Singh की पहचान भले भूमिहार नेता की हो रही हो, लेकिन उन्होंने अपने इलाके में हर समाज के लोगों को अपने साथ जोड़े रखा। वहीं Anant Singh ने nitish kumar से पहली मुलाकात के बाद अगले साल होने वाले विधानसभा चुनाव में अपनी उम्मीदवारी की घोषणा कर दी है। अब तो वो ये बात खुलेआम सबको बता रहे हैं। बता दें कि बीते दिनों Anant Singh patna पहुंचे। उनके patna आगमन का उद्देश्य तो किसी को नहीं मालूम, लेकिन माना जा रहा है कि अब वो अपनी राजनीतिक सक्रियता बढ़ाने में लग गए हैं। सोमवार को nitish kumar से उनकी मुलाकात के बाद शायद उन्हें ऐसा करने का निर्देश मिला हो।
Anant Singh खुद चुनाव लड़ेंगे ये तो पक्का है, लेकिन उनकी पत्नी चुनाव लड़ेगी इसमें संदेह है। संदेह का कारण यह है कि खुद Anant Singh कहते हैं कि वो घरेलू महिला है और राजनीति का दांव पेच नहीं समझती। देखिए, CM Nitish Kumar से दो बार मुलाकात करने के बाद Anant Singh उर्फ छोटे सरकार अपनी राजनीतिक सक्रियता बढ़ाने लगे हैं और खुलकर सामने Anant Singh कह रहे हैं कि वो चुनाव लड़ेंगे और जिस पर संशय है कि चुनाव लड़ेंगी कि नहीं वो है Anant Singh की पत्नी। देखिए, मुख्यमंत्री nitish kumar से दो बार मुलाकात करने के बाद Anant Singh अब राजनीतिक सक्रियता बढ़ाने लगे हैं और अब खुलकर सामने कह रहे हैं कि इस बार वो विधानसभा चुनाव लड़ेंगे, लेकिन अगर किसी पर संशय है तो वो है Anant Singh की पत्नी कि वो चुनाव लड़ेंगी कि नहीं। फिलहाल के लिए इस खबर में बस इतना ही। आप देखते रहें news4nation।